स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज की इस क्लास में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं ना, ओम का नियम, ठीक है? ये ओम का नियम जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है? बहुत ही ध्यान से जो है समझते चलिएगा, ओके? जो पिछली क्लास जो हुई थी, है ना, उसमें हम जो है विद्युत धारा के बारे में पढ़े थे। किसके बारे में पढ़े थे? विद्युत धारा के बारे में पढ़े थे। इसके अलावा जो है विद्युत परिपथ के घटक कौन कौन से होते हैं, है ना? और उसके अलावा जो है विद्युत विभव और विभवांतर और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में पढ़े थे, ठीक है? तो एक बार थोड़ा सा मैं जो है आपको रिवाइज कराते हुए चलता हूँ, है ना, ताकि आपको याद रहे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़े थे विद्युत धारा। क्या पढ़े थे? विद्युत धारा, ओके। तो विद्युत धारा में आप लोगों को बताया था आवेश प्रवाह की जो दर जो होती है उसी को हम क्या बोलते हैं? विद्युत धारा, ओके। इसके अलावा जो है हम जो है विभव के बारे में पढ़े थे, है ना। तो एकांक धनावेश को जो है, है ना, एकांक धनावेश जो होता है उसको जो है किसी विद्युत क्षेत्र, है ना, एकांक धनावेश को विद्युत क्षेत्र तक जो है लान, जो विद्युत क्षेत्र जो होता है वहाँ तक लाने में जितना कार्य करना पड़ता है, ठीक है ना, ओके, उसी उसी को ही हम क्या बोलते हैं, जो कार्य जो जितना करना पड़ता है उसी को हम बोलते हैं विभव। क्या बोलते हैं? विभव बोलते हैं। मतलब जो है एकांक धनावेश को जो है अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो किया गया जो कार्य रहता है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम बोलते हैं विभव। क्या बोलते हैं? विभव। ओके, समझ में आया विभव क्या होता है? और विभव में जो अंतर जो होता है, है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं? विभवांतर। क्या बोलते हैं? विभवांतर बोलते हैं। समझ में आया? और विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र में बताया था विद्युत क्षेत्र क्या होता है। मान लीजिए यहाँ पर कोई एक, यहाँ पर कोई जो है एक आवेश जो है रखा हुआ है, ठीक है ना, तो यहाँ पर कोई एक आवेश जो है क्या है, रखा हुआ है, तो एकांक धनावेश मान लीजिए यहाँ पर कोई रखा हुआ है, तो ठीक है, तो इनका क्या होगा, यहाँ पर जो है इनका जो है एक विद्युत क्षेत्र बना रहेगा, है ना। मतलब अगर कोई दूसरा यहाँ पर कोई सा भी एक आवेश जो है दूसरा आवेश लेकर के यहाँ पर आते हैं यदि, ठीक है ना, तो वो जो है जितने बल का अनुभव करता है, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या बोलते हैं? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बोलते हैं। समझ में आया? मतलब यहाँ पर मान लीजिए कोई एकांक धनावेश रखा हुआ है, है ना, एक आवेश यहाँ पर रखा हुआ है, अब एक अन्य आवेश को क्या करते हैं, इस क्षेत्र में यहाँ पर लाते हैं, तो ये जो जो नया वाला जो अन्य जो यहाँ पर आवेश लेकर के आए हैं ना, एकांक धनावेश, है ना, तो वो क्या करता है, यदि जितने बल का यहाँ से जो है अनुभव करेगा, वो जितने बल का जो है जो है क्या करेगा, अनुभव करेगा, वही क्या कर रहा है, वही क्या कहलाएगा, इस विद्युत क्षेत्र की जो है तीव्रता कहलाएगी। समझ में आया? ये था। ओके, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट्स ओम का नियम, ठीक है। ये ओम का नियम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से समझते चलिएगा। जो आगे जब आप पढ़ेंगे, अगली जो क्लास जो पढ़ेंगे, है ना, तो उसमें भी जो है क्या आएगा, आपका काम आएगा। समझ में आया? तो चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं ओम का नियम, ठीक है, बहुत ध्यान से समझते चलिएगा।
हाँ, और यदि आप पिछला वीडियो नहीं देखे होंगे तो उसको भी देख लीजिए, है ना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लेना, ठीक है, ओके। तो चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं। तो ओम का नियम, ठीक है, क्या बोलते हैं ओम का नियम? तो देखिए सबसे पहले जो है सन 1827 में, है ना, भौतिक वैज्ञानिक थे जॉर्ज साइमन ओम, इन्होंने ही क्या किया था, जो ओम का नियम था उनको दिया था, इन्हीं के नाम पर है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, किसी विद्युत परिपथ में विभवांतर, देखिए यहाँ पर समझिए, किसी किसी विद्युत परिपथ में विभवांतर, विद्युत प्रतिरोध और प्रवाहित विद्युत धारा के बीच में संबंध स्थापित किया। इस संबंध को समझने के लिए हम नीचे क्रियाकलाप करेंगे, है ना। तो ये जो थे ना, कौन, जॉर्ज साइमन ओम, इन्होंने जो है विभवांतर, विद्युत प्रतिरोध, है ना, और विद्युत धारा के बीच में क्या किया, एक संबंध स्थापित किया, जिसको हम ओम के नियम से जानते हैं। विभवांतर को हम दर्शाते हैं वी से, समझ में आ रहा है ना, जिसको हम वोल्ट बोलते हैं, विभवांतर को वी से दर्शाते हैं। विद्युत प्रतिरोध को हम आर से दर्शाते हैं, ठीक है, और जो विद्युत धारा जो होती है उसको हम आई से दर्शाते हैं, समझ में आया, ओके। तो इन्हीं तीनों के मध्य विभवांतर और जो विद्युत प्रतिरोध है और विद्युत धारा जो आई है, इन्हीं के मध्य इन्होंने क्या किया, संबंध स्थापित किया, जिसको हम किसके नाम से जानते हैं, ओम के नियम से जानते हैं। इसके लिए करना क्या होगा, इसके लिए हमको जो है एक क्रियाकलाप करना होगा। क्रियाकलाप दो यहाँ पर दिया हुआ है। अब देखिए इसमें आपको क्या करना है, इसमें जो है हमको एक परिपथ तैयार करना है। इस परिपथ में जो है शून्य दशमलव पाँच मीटर का नाइक्रोम का तार एक्स वाई लेना है। देखिए ये जो है ना, ये ये ऐसा ऐसा ये ये जो है क्या है, ये जो है नाइक्रोम का एक तार है एक्स वाई, समझ में आया। इसके अलावा हमको और क्या चाहिए, एक अमीटर चाहिए, ठीक है। तो एक अमीटर ये, ये है एक अमीटर, ओके। और इसके अलावा एक वोल्टमीटर चाहिए, तो ये है यहाँ पर ये वोल्टमीटर लगा हुआ है, समझ में आया। कल मैं बताया था कि अमीटर को जो है श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं और वोल्टमीटर को समांतर क्रम में, ठीक है, जो पिछली क्लास जो हुई थी उसमें, ठीक है। इसके अलावा हमको जो है चार विद्युत सेल चाहिए, एक दशमलव पाँच वोल्ट का। कितना विद्युत सेल चाहिए, चार, ओके। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं बताया था विद्युत सेल को कैसे दर्शाते हैं, ऐसा दर्शाते हैं करके बताया था ना। विद्युत सेल को इस प्रकार से हम घटक के बारे में देखे थे विद्युत परिपथ के, तब बताया था सेल को इस प्रकार से दर्शाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है चार सेल आपको दिखाई दे रहा होगा, ये ये सभी क्या हैं, चार जो है ये सेल हैं, समझ में आ रहा है, विद्युत सेल, ओके। अब आगे हमको क्या करना है, अब हमको सबसे पहले क्या करना है, आपको चित्र में दिखाई जरूर दे रहा होगा। तो आपको सबसे पहले करना है केवल एक सेल को लेकर के जो है इस प्रकार से जो है आपको क्या करना है, परिपथ बना लेना है। तो सबसे पहले जो है ए एक्स वाई जो तार जो है ना, ये नाइक्रोम का जो तार है एक्स वाई, इसको आपको लगा देना है। इसके मध्य में जो है आपको जो है क्या कर देना है, समांतर क्रम में जो है वोल्टमीटर को जोड़ देना है। फिर जो है अमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ देना है इस प्रकार से, और एक कुंजी लगा देंगे।
और उसके बाद जो आपका ये जो है ना, इसके बीच में केवल एक अभी जो है चार्ज लगा हुआ दिख रहा है आपको, केवल एक बैटरी पहले लगा, एक जो सेल है ना विद्युत सेल, उसको लगा के क्या करना है आपको, इस प्रकार से एक परिपथ बना लेना है, ठीक है ना, समझ में आया। अभी केवल यहाँ पर जो है आपको चार सेल लगा हुआ एक साथ दिखाई दे रहा है। शुरू में जो है आपको क्या करना है, सबसे पहले केवल एक ही सेल को क्या करना है, लगाना है। उसके बाद आपको आगे क्या करना है, एक सेल का उपयोग करने के बाद आपको क्या करना है, परिपथ में एक सवार से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के पाठ्यांक आई के लिए अमीटर और तार के सिरों के बीच विभवांतर वी के पाठ्यांक के लिए वोल्टमीटर का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। आपको केवल और केवल क्या करना है, धारा का मान कितना है, ठीक है, और उसमें जो है ये जो दो ता, जो तार जो है ना नाइक्रोम का एक सवा तार यहाँ से यहाँ तक, इनके सिरों के मध्य ये वाला सिरा और ये वाला सिरा, इनके सिरों के मध्य विभवांतर कितना है, मतलब विभव में अंतर कितना है, उसको क्या करना है आपको ज्ञात करना है, है ना, देखना है। किसमें देखना है, एक तो जो है विभवांतर को हम जो है वोल्ट वोल्ट मीटर से देख लेंगे, और जो धारा जो प्रवाहित हो रही है ना उसको हम अमीटर की सहायता से जान लेंगे, ज्ञात कर लेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले जो है देखिए एक बैटरी, एक सेल को यहाँ पर, विद्युत सेल को यहाँ पर लगा दीजिएगा, ओके। और लगाने के बाद जो है एक विद्युत परिपथ हम तैयार करेंगे, है ना, इस प्रकार से तार को लगा करके, और ये जो नाइक्रोम का तार है ना एक्स वाई, इसको यहाँ पर क्या कर देंगे, लगा देंगे। वोल्ट मीटर को जो है नीचे में इस प्रकार से लगा रहेगा, है ना। तो सबसे पहले एक बैटरी को लगाएंगे, एक सेल को, और हम देखेंगे कि इनके सिरों के बीच जो है ये वाला जो सिरा है ना एक्स वाई, इनके सिरों के बीच विभवांतर कितना है, है ना। तो इसको किसकी सहायता से देखेंगे, वोल्ट मीटर की सहायता से, और अमीटर की सहायता से हम देख लेंगे इसमें जो है विद्युत धारा का प्रवाह जो है, है ना, जो आई जो है विद्युत धारा जो है उसका मान कितना है, अमीटर की सहायता से देख लेंगे। और इनके दोनों सिरों के बीच जो विभवांतर है उसको हम देख लेंगे वी से, मतलब वोल्ट मीटर से देख लेंगे, है ना। तो वहाँ पर हम विभवांतर जो है भी, विभवांतर भी से दर्शाते हैं विभवांतर तो को, तो दोनों का मान हम क्या कर लेंगे, एक सेल के लिए ज्ञात कर लेंगे। एक सेल, एक सेल को जब लगाते हैं तो जो तार जो है नाइक्रोम का एक्स वाई, उनका जो है विद्युत धारा का मान कितना है और विभवांतर जो है वी का मान जो है कितना है, मतलब उनके दोनों सिरों के बीच विभव में अंतर कितना है, विभवांतर, समझ में आया। ये एक, एक सेल के लिए देख लेंगे, ओके। जैसे ही हम एक सेल के लिए देख लेंगे तो यहाँ पर जो है हम क्या करेंगे, भरते जाएंगे। परिपथ में जुड़े सेलों की संख्या, सेलों की संख्या पहले एक जोड़े हैं ना, उसके बाद जो है नाइक्रोम तार से प्रवाहित हो रही विद्युत धारा को इसमें भर देंगे, जितना भी विद्युत धारा प्रवाहित होगा उसको, और नाइक्रोम तार के सिरों का विभवांतर जो बताया हूँ ना अभी भी विभव में अंतर, उसको यहाँ भरेंगे। उसके बाद हमको क्या करना है, भी बटा आई, भी बटा आई जो है ना, मतलब विभव में अंतर कितना है विभवांतर उसको ऊपर में रखना है। और उसके बाद जो है विद्युत धारा जो है कितनी विद्युत धारा उसमें प्रवाहित हो रही है, है ना, विद्युत धारा कितना है उसको हमको क्या करना है, नीचे में लिखना है आई, और भी बटा आई का मान हमको क्या कर देना है, ज्ञात कर देना है। क्या कर देना है, ज्ञात कर देना है। समझ में आया। जितना भी आएगा उसको हमको कहाँ लिखना है, ये वाला जो डिब्बा है ना यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये वाला, यहाँ यहाँ आपको भी बटा आई का मान क्या करते जाना है, भरते जाना है। तो ये तो हो गया एक सेल के लिए। आपको जो है चार सेल लेना है, चार प्रेक्षण लेना है, ठीक है ना।
तो एक सेल हो गया, फिर से क्या करोगे, फिर से वही होगा कि पहले एक सेल के लिए थे, अब दो सेल लगा दोगे, एक सेल पहले से लगा रहेगा, दूसरा सेल क्या होगा, दूसरा सेल आप लगा दोगे, ठीक है ना। ऐसा लगाने के बाद नाइक्रोम का तार जैसा का तैसा लगा रहेगा। आपको फिर से देखना है कि दो सेल के लिए जो है ये जो तार है नाइक्रोम का एक्स वाई, इनके सिरों पर विभवांतर कितना है, भी का मान कितना है, और इसमें प्रवाहित हो रही जो धारा जो है ना विद्युत धारा, उसका मान आई का मान कितना है। समझ में आया। और जब दोनों का जो है जैसे ही हमको फिर से पता चल जाएगा, फिर से आपको क्या करना है, फिर इस, इस सारणी में भर देना है। तो देखिए परिपथ में जुड़े सेलों की संख्या कितनी हो जाएगी, दूसरे नंबर पर दो हो जाएगी। नाइक्रोम तार से प्रवाहित विद्युत धारा आई का मान कितना है उसको भर देना है, और नाइक्रोम तार के सिरों का विभवांतर वी का मान कितना है उसको भी भर देना है। फिर से क्या करना है आपको, भी बटा आई जो है, है ना, विभवांतर कितना आया और विद्युत धारा का मान कितना आया, इसको रख करके जो है जितना भी मान आएगा इसको दोनों को जो है बटा के रूप में ऐसा लिखोगे तो जो मान आएगा उसको क्या कर देना आपको यहाँ पर भर देना है। तो इस प्रकार से जो है आपको चार सेल का जो है चार बार जो है क्या लेना है, प्रेक्षण लेना है, चारों सेल को लगा करके, पहले एक सेल, फिर दूसरा सेल, फिर तीसरा सेल, फिर चौथा सेल। समझ में आया। उसके बाद आगे क्या जो है यहाँ पर जो है परिणाम आता है उसको हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है पूछा जा रहा है, यहाँ पर जो है विभवांतर V तथा I विद्युत धारा प्रत्येक युगल के लिए V बटा आई का मान क्या होगा, V तथा I के बीच ग्राफ खींचिए, इस ग्राफ की प्रकृति, प्रकृति का परीक्षण कीजिए। तो देखिए जब हम क्या करते हैं इस प्रकार से जब हम जो है क्या करते हैं क्रियाकलाप करते हैं तो हम पाते हैं कि जो V बटा आई जो है ना, V बटा आई का जो मान जो रहता है वो हमेशा क्या रहता है, लगभग जो है समान ही रहता है, चाहे एक सेल जोड़े, दो सेल जोड़े या फिर तीन सेल, जितना भी सेल जोड़े, तो V बटा आई का मान जो है क्या होता है, समान होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब अलग जो है अलग जैसे जैसे सेल जोड़ते जाते हैं तो जितना भी का मान जो है जितना होता है बढ़ता है उतना आई का मान भी बढ़ता जाता है। एक सेल लगाते हैं तो यदि भी का मान मान लीजिए बढ़ गया तो आई का मान भी क्या हो गया, बढ़ रहा है, मतलब दोनों एक साथ एक साथ चल रहा है ना, समझ में आ रहा है ना। जितना भाई भी का मान जो है जितना है उतना आई का मान होता है, है ना। मतलब यदि भी बढ़ गया तो आई भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जब एक सेल के बाद दो सेल, तीन सेल, चार सेल ऐसा लगाते जा रहे हैं, मतलब ये दोनों क्या हो रहे हैं एक साथ साथ क्या हो रहे हैं, या तो बढ़ते हैं तो एक साथ साथ और घटते हैं तो भी एक साथ साथ। मतलब क्या है, जैसे चार सेल लगाए हैं, चार सेल में से एक सेल निकाल दिए तो कितना सेल बच गया, तीन। तो तीन सेलों के लिए भी अगर आप ज्ञात करोगे तो भी बटा आई का मान जो है समान ही रहेगा, ठीक है। दो सेल के ज्ञात के लिए ज्ञात करेंगे फिर भी भी बटा आई का मान क्या हो रहा है, समान है, समान रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों एक दूसरे की क्या हैं, अनुक्रमानुपाती है। क्या है, अनुक्रमानुपाती है। समझ में आ रहा है ना। मतलब जो है इसका मतलब ये हुआ, देखिए यहाँ पर जो है चालक तार के सिरों के बीच विभवांतर V चालक तार में प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होती है, है ना, तभी तो, तभी तो ऐसा हो रहा है, ठीक है। मतलब ये हुआ यदि हम ग्राफ यदि हम खींचते हैं, है ना, यदि हम ग्राफ की बात करते हैं तो यदि हम ग्राफ खींचते हैं तो देखिए यहाँ पर देखिए ग्राफ, <clears throat> ये आपको जो है यहाँ पर जो है ग्राफ जो है यहाँ पर नहीं छपा है इसमें, है ना, बुक में है, इसमें ग्राफ नहीं है। तो यहाँ पर समझ लीजिए, यदि हम क्या करते हैं, एक ग्राफ खींचते हैं, है ना, तो ग्राफ जो है वो हम ग्राफ किस प्रकार से खींचते हैं, तो यहाँ पर देखिए मैं चित्र के माध्यम से आपको बता रहा हूँ, है ना। तो देखिए यदि हम इस प्रकार से एक ग्राफ खींचते हैं ये, ठीक है ना, तो इस ग्राफ में यदि आप देखते हैं इस साइड, यदि हम इस साइड जो है किसको ले लेते हैं, विभवांतर को ले लेते हैं, और इस साइड जो है धारा को ले लेते हैं। किसको ले लेते हैं, एक साइड विभवांतर को और एक साइड जो है धारा को ले लेते हैं। तो धारा को हम किससे दर्शाते हैं, ए से दर्शाते हैं, है ना, एम्पियर से, तो सॉरी आई से, तो आई लिख देते हैं इस साइड ऐसा। तो इस साइड यदि हम देखते हैं तो यहाँ से यदि मूल बिंदु से हम क्या करते हैं, ऐसा जो है अभी जो मान निकाले हैं वी बट आई का मान जो है चार सेलों के लिए अलग अलग, तो इसके, इसको यदि हम, इसके लिए यदि हम क्या करते हैं, ग्राफ खींचते हैं विभवांतर और धारा के मध्य, तो हम देखते हैं यदि जो है विभवांतर बढ़ रहा है तो धारा भी बढ़ रहा है, है ना, मतलब जो है जितना भी हो ऐसा जो है हमको एक सीधी जो है रेखा जो है क्या होती है, मिलती है, है ना, एक, एक सीधा रेखा हमको क्या होता है, दिखाई देता है ग्राफ में। क्यों दिखाई दे रहा देता है, क्योंकि जैसे जैसे आई का मान जो है बढ़ता है ना, धारा का मान बढ़ता है, तो उल्टा तो विभवांतर का भी मान बढ़ता है। समझ में आ रहा है ना, मतलब दोनों जो है एक साथ बढ़ रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये है कि दोनों एक दूसरे क्या हैं, समानुपाती हैं। क्या हैं, समानुपाती। मतलब यदि धारा का मान भी बढ़ता है, धारा का मान बढ़ता है, मतलब जो है आई का मान भी बढ़ता है तो भी का मान भी बढ़ता है, और यदि आई का मान घटेगा तो भी का मान भी घटेगा, और यदि भी का मान भी घटा तो आई का मान भी घटेगा। मतलब दोनों जो है एक साथ साथ बढ़ते हैं या फिर साथ साथ घटते हैं, मतलब दोनों क्या है, इसी ये जो संबंध होता है इसी को बोलते हैं समानुपाती संबंध। क्या बोलते हैं, समानुपाती संबंध। और समानुपाती का जो संबंध होता है उसको हम जो है ऐसा इससे दर्शाते हैं, इसको बोलते हैं समानुपाती का चिन्ह, है ना, इसी को प्रपोजनल बोलते हैं, है ना, इंग्लिश में। समझ में आया, प्रपोजनल। तो यहाँ पर देखिए समानुपाती जो होता है, तो, तो यहाँ पर हम देखे हैं कि जो विभवांतर जो था ना वो किसके समानुपाती था, आई का। समझ में आ रहा है ना, किसका, किसके जो है समानुपाती था, आई का। तो यही जो संबंध जो है ना, ये जो संबंध है, यही जो संबंध है कि जो विभवांतर जो होता है वो किसके, विभवांतर जो होता है, है ना, मतलब इसकी सहायता से हम जो है आगे क्या करेंगे, अभी ओम के नियम का सत्यापन करेंगे, ठीक है। तो जो विभवांतर जो होता है वो विद्युत धारा आई के क्या होता है, समानुपाती होता है। इसलिए देखिए यहाँ पर लिखा है ना भी प्रपोजनल आई, ऐसा लिखा है, मतलब भी का मान बढ़ेगा तो क्या होगा, आई का मान भी बढ़ेगा, और यदि आई का मान बढ़ेगा तो भी का मान भी बढ़ेगा, यदि भी का मान घटेगा तो आई का मान भी घटेगा, और आई का मान घटेगा तो भी का मान भी घटेगा। मतलब दोनों एक दूसरे से क्या है, एकदम संबंधित है, एक बढ़ेगा दूसरा भी बढ़ेगा, और दूसरा घटेगा तो पहला भी घटेगा, ऐसा। समझ में आया, समझ में आया यहाँ तक?
अब चूंकि जो है भी प्रपोजनल आई होता है, है ना, मतलब विभवांतर जो है किसके समानुपाती होता है, आई के, विद्युत धारा के। तो जब ये प्रपोजनल जो चिन्ह जो रहता है ना, समानुपाती का जो चिन्ह रहता है, इसको जब हटाते हैं तो यहाँ पर हमको एक नितांक लगाना पड़ता है। क्या लगाना पड़ता है, नितांक। इसलिए जो है जैसे ही भी प्रपोजनल आई से जो है हम क्या कर देते हैं, इस प्रपोजनल को हटाते हैं तो आता है भी इक्वल टू हो जाता है आर आई। क्या हो जाता है, आर आई। अभी ये आर कहाँ से आया, तो आर यहाँ से आया कि जब इस प्रपोजनल को हटाते हैं तो यहाँ पर हमको एक समानुपातिक नितांक जो है लिखना पड़ता है, है ना। तो हम उसको आर से यहाँ पर क्या करते हैं, दर्शाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आर क्या है, एक समानुपातिक नितांक है, समझ में आया, ओके, है ना, समानुपातिक नितांक है। तो इस नितांक का हम मान किस प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं, भी प्रपोजनल आई ऐसा था तो भी इक्वल टू क्या आ गया, आर आई आ गया, प्रपोजनल को हटा दिए मतलब समानुपातिक चिन्ह को। तो, तो अब यहाँ से हम आर का मान निकालना चाहे तो ये आई क्या हो जाएगा, इस साइड गुणा में है, इस साइड आएगा तो किसमें हो जाएगा, भाग में, है ना, भाग में आ जाएगा। इसी कारण से हम इसको कैसा लिख सकते हैं, यहाँ पर हम लिख सकते हैं भी बटा आई लिख सकते हैं ना, या फिर क्या भी बटा आई बराबर आर लिख सकते हैं, या फिर इस आर को इस साइड कर दो, या फिर यहाँ पर देखिए इस आर को इस साइड कर दो, इस साइड, और इस साइड क्या हो जाएगा, भी बटा आई। तो इस प्रकार से आप आर का मान निकाल सकते हो, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। और यही जो आर जो है इसको हम प्रतिरोध कहते हैं, क्या बोलते हैं, इसी यही जो आर है ना इसको हम किस नाम से जानते हैं, इस आर को जो है प्रतिरोध कहते हैं। इसी को क्या बोलते हैं, प्रतिरोध है। प्रतिरोध का क्या होता है, मात्रक एस आई मात्रक जो है ओम होता है। क्या होता है, प्रतिरोध का एस आई मात्रक क्या होता है, ओम होता है, समझ में आ रहा है ना। और प्रतिरोध का मतलब दरअसल प्रतिरोध है क्या चीज़, तो प्रतिरोध जो है किसी भी चालक में जो धारा प्रवाहित होती है ना, विद्युत धारा, उसके प्रवाह में क्या करता है, ये जो है बाधा उत्पन्न करता है। मतलब उसको उसकी उसका जो वो प्रवाह जो रहता है ना, विद्युत धारा का जो प्रवाह रहता है उसको धीमी कर देता है या फिर कम कर देता है। समझ में आ रहा है ना, कौन, प्रतिरोध, जिसको हम किससे दर्शाते हैं, आर से दर्शाते हैं। और इसका मात्रक जो होता है क्या होता है, ओम, भूलना नहीं है। और ओम को जो है हम ऐसा दर्शाते हैं मात्रक को ओम। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो है ना, यहाँ पर बना हुआ है, यहाँ पर देखिए ये, समझ में आ रहा है। तो ये क्या है, ओम है। प्रतिरोध का मा-, एस आई मात्रक क्या होता है, ओम होता है, समझ में आया। और प्रतिरोध को आर से दर्शाते हैं, समझ में आया। तो ये जो संबंध जो है ना, ये कौन सा संबंध, ये वाला जो संबंध जो है, है ना, कि किसी चालक का जो है विभवांतर और विद्युत धारा, है ना, और उनके प्रतिरोध के मध्य जो संबंध है ना, यही जो संबंध है भी, भी प्रपोजनल, ये V equal to R I, ठीक है, यही क्या है, यही जो संबंध है, यही जो है ओम का नियम है। क्या है, ओम का नियम, समझ में आ रहा है ना। यहाँ पर शुरू में लिखा था, मैं बताया था, देखिए यहाँ पर एक बार और समझ लीजिए, यहाँ पर लिखा है ना, कि विद्युत, किसी विद्युत परिपथ में विभवांतर, है ना, विभवांतर विद्युत प्रतिरोध और प्रवाहित विद्युत धारा के बीच संबंध स्थापित किया है ना। मतलब जो है भी प्रपोजनल जो आर आई जो है ना, यही क्या है, देखिए यहाँ पर विभवांतर है, है ना विभवांतर, उसके बाद विद्युत प्रतिरोध कौन सा है, आर है, उसके बाद विद्युत धारा तो आई है। तो यही जो संबंध जो है ना V equal to R I, यही जो संबंध है इसको कौन दिया था, ओम दिया था, ओम जो जॉर्ज साइमन जो ओम था, और इसी नियम को हम बोलते हैं ओम के नियम के नाम से जानते हैं, जहाँ पर आर क्या है, ये प्रतिरोध है। समझ में आया? ओके, और प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक क्या है, ओम है। यहाँ तक आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए <clears throat> जो इकाई वाली यहाँ पर कुछ बात बता रहे हैं ना, यदि चालक के दोनों सिरों के बीच विभवांतर एक वोल्ट है और उसके एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उस चालक का प्रतिरोध कितना हो जाएगा। तो एक ओम के लिए देखिए यहाँ पर जो है यदि किसी चालक में जो है एक विभवांतर कितना है, एक वोल्ट है, और विद्युत धारा प्रवाहित होने वाली धारा जो है कितनी है, एक एम्पियर है, तो ओम का मान कितना हो जाएगा। ये वाला जो सूत्र है I equal to V R, sorry R, R equal to V I से है ना, R equal to V I से क्या हो जाएगा, ये ऐसा यहीं पर लिखा है ना, तो एक एक जो है जब लिखेंगे तो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक ओम हो जाएगा। समझ में आया? ओके, उसके बाद देखिए मतलब यहाँ पर ये हुआ कि जो यहाँ पर संबंध से हमको क्या पता चला कि किसी प्रतिरोधक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब देखिए यहाँ पर आया है ना ऐसा, क्या आया है, I equal to क्या आया है, भी बटा आर, ऐसा आया है, आया है ना। ओके, या फिर जो है देखिए ये वाला देखिए आप यहाँ पर को देखिए है ना, आर इक्वल टू क्या आया है, भी बटा आई, ऐसा लिखा है ना ऐसा, तो ये जो है एक बटा के रूप में है ना, तो यहाँ पर यदि हमको यहाँ से भी को यदि हटा दें तो क्या हो जाएगा, ये आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन वन अपन आई होगा ना ऐसा। इसका मतलब ये हुआ कि विद्युत धारा और जो प्रतिरोध जो है एक दूसरे क्या होते हैं, व्युत्क्रमानुपाती, मतलब जस्ट अपोजिट होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, व्युत्क्रमानुपाती होते हैं मतलब जो है आर प्रपोजनल क्या हो जाएगा, वन, वन अपन आई, मतलब जो है ये जो है व्युत्क्रमानुपाती है। समानुपाती होता है तो है ना, व्युत्क्रमानुपाती है मतलब इसका मतलब क्या है, यदि प्रतिरोध बढ़ेगा तो धारा क्या हो जाएगी, कम, विद्युत धारा कम हो जाएगी, ठीक है ना। मतलब एक दूसरे के जस्ट अपोजिट, यदि प्रतिरोध बढ़ेगा तो विद्युत धारा का मान क्या हो जाएगा, कम होगा। मतलब कि मान लीजिए कोई चालक तार है, है ना, उसमें यदि प्रतिरोध उसका ज़्यादा है तो उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और यदि विद्युत धारा का मान जो है बढ़ जाता है तो प्रतिरोध क्या हो जाता है, कम हो जाता है। मतलब एक दूसरे के जस्ट ये अपोजिट होते हैं, एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा और दूसरा बढ़ेगा तो पहला क्या हो जाएगा, घट जाएगा। समझ में आया? ये दोनों में इस प्रकार संबंध होता है, विद्युत धारा और किसमें, प्रतिरोध में। समझ में आया यहाँ तक? ओके, है ना। तो देखिए कई बार क्या होता है, हमको जो है मतलब कोई विद्युत परिपथ है उसमें जो है विद्युत धारा को कई बार जो है घटाना या फिर बढ़ाना पड़ता है। तो उसके लिए एक और प्रतिरोध आता है जिसको हम बोलते हैं परिवर्ती प्रतिरोध। क्या बोलते हैं? परिवर्ती प्रतिरोध। तो जो स्रोत की जो वोल्टता जो होती है ना, वोल्टता मतलब जिस स्रोत से मान लीजिए जितना वोल्ट का बिजली हमारे घर में आना चाहिए वो आ रहा है, हमको यदि वोल्टता को जो है उल्ट जो उल्टता स्रोत है वहाँ जितनी बिजली आ रही है उसकी उस जो तो उसमें जो धारा जो है, जितनी धारा आ रही है ना, विद्युत धारा जो है, उसको यदि हमको कम ज़्यादा करना है तो हम क्या करते हैं, परिवर्ती प्रतिरोध का जो है इस्तेमाल करते हैं और जो स्रोत की वोल्टता में बिना कोई परिवर्तन के हम क्या क्या कर लेते हैं, जो परिपथ की जो विद्युत धारा जो होती है उसको कम या फिर ज़्यादा कर लेते हैं। समझ में आया? तो ये था क्या आपका, ये था आपका ओम का नियम। अब यहाँ पर हम आगे समझेंगे ओम के नियम के बाद, ठीक है ना, ओम के नियम के बाद हम जो है यहाँ पर धारा प्रतिरोध और चालकता के बारे में जानेंगे। क्या जानेंगे यहाँ पर हम? धारा प्रतिरोध व चालकता के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यदि जो है दो तीन चीज़ें होती है जिस पर जो है प्रतिरोध जो है प्रतिरोध क्या करता है, निर्भर करता है। जैसे मान लीजिए आप जो है क्या करते हैं, यहाँ पर जो है मतलब जो है यहाँ पर सम, आप समझने का प्रयास करिए। मान लीजिए किसी विद्युत परिपथ में जो है धारा बह रही है ना, तो, तो वो जो धारा जो है किन किन चीज़ों पर जो है निर्भर कर, करेगा, ठीक है ना। मतलब ये जो है कि यदि प्रतिरोध जो है वो किन किन चीज़ों पर क्या करता है, निर्भर करता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर कुछ है ना, यहाँ पर देखिए सामान्यतः आपने देखा होगा कि घरों के विद्युत परिपथ में कहीं मोटे तारों का उपयोग होता है तो कहीं पतले तारे तारों का जो है उपयोग होता है, ऐसा क्यों करते हैं, है ना। इसके अलावा जो है यहाँ पर जो है क्वेश्चन किया है, उसके बाद लिखा है आप अनुमान लगा सकते हैं किसी विद्युत परिपथ में बहने वाली धारा केवल विद्युत विभव पर ही निर्भर पर ही नहीं परंतु परिपथ में उपस्थित धारा प्रतिरोध पर भी निर्भर करती है। मतलब जो है जो बहने वाली जो धारा जो है ना वो, वो जो है विद्युत परिपथ जो धारा जो है वो विद्युत विभव मतलब विद्युत विभव पर ही जो है निर्भर नहीं करती, बल्कि जो है जो बहने वाली जो धारा जो है आई जो है वो जो है विद्युत प्रतिरोध आर पर भी क्या करता है, निर्भर करता है। मतलब तीनों में संबंध है ना, इसलिए तो हम देखे थे I equal to क्या देखे थे, भी अपन आर, ऐसा देखे थे, ठीक है, ओके। तो भी अपन आर देखे थे, मतलब तीनों में क्या है, संबंध है। तो ये जो है आई मतलब विद्युत धारा जो आई जो है भी पर भी निर्भर करता है, प्रतिरोध आर पर भी निर्भर करता है, है ना। तो इसी कारण से जो है हमारे घरों में देखना कभी जो है मोटे तारों का भी उपयोग होता है, पतले तारों का भी उपयोग होता है। तो इसके पीछे कारण ये है कि जो धारा जो बहने वाली धारा का मान जो है ना वो जो है, एक तो पहली बात ये है कि यहाँ पर उदाहरण के द्वारा समझिए कि चूंकि ये जो है बहने वाली जो धारा जो होती है आई पर मतलब जो है वोल्ट पर भी सॉरी विभवांतर पर भी निर्भर करता है, भी पर, और प्रतिरोध पर भी निर्भर करता है। तो प्रतिरोध किन किन चीज़ों पर जो है प्रतिरोध जो है किनका प्रतिरोध ज़्यादा है किनका प्रतिरोध कम है, इसको हम क्या करेंगे, देखेंगे। तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि मान लीजिए यहाँ पर देखिए लिखा है, है ना, यहाँ पर आप देखेंगे तो समान मोटाई के लंबे तार का प्रतिरोध छोटे तार की अपेक्षा अधिक होता है है ना। मतलब ये है कि समान लंबाई की जो है, मान लीजिए ये एक तार हो गया और इतना ही लंबाई का एक दूसरा तार भी है, ये वाला तार, ठीक है ना। तो यदि जो है, अच्छा रुक जाइए, है ना, एक मोटा एक पतला बना दूँ मैं, तो मान लीजिए एक तार हो गया। अब ये जो दूसरा तार जो है ना, इसकी तुलना में लंबाई तो उतनी ही है, लेकिन ये क्या है, मोटा है। तो किसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा? तो ये जो पतला जो तार है ना, उसका प्रतिरोध क्या होगा, ज़्यादा होगा, और इसका प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। मतलब विद्युत धारा किसमें ज़्यादा प्रवाहित होगी, तो जो मोटे तार है उसमें से विद्युत धारा ज़्यादा प्रवाहित होगी। क्यों होगी? क्योंकि आई जो है क्या होता है, मतलब जो प्रतिरोध जो होता है, है ना, जस्ट जो है व्युत्क्रमानुपाती होती है किसकी, विद्युत धारा की, ठीक है ना। इस कारण से यदि विद्युत धारा जो है मोटे तार में क्या होता है, ज़्यादा प्रवाहित होता है, और जो पतला तार जो होता है उसमें जो है विद्युत धारा जो है मोटे तार की तुलना में कम प्रवाहित होता है, क्योंकि क्योंकि पतले तार का जो है प्रतिरोध ज़्यादा होता है किसकी तुलना में, मोटे तार की तुलना में। ओके, एक कंडीशन हो गया। अब दूसरा कंडीशन क्या है, दूसरा कंडीशन ये है कि मान लीजिए मोटाई तो समान है, एक समान मोटाई का, का जो है क्या है, ये तार है, लेकिन यहाँ पर यदि हम देखेंगे मोटाई समान है, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे अब जो है लंबाई को देखेंगे, यदि दो समान जो है मोटाई, दो तार हैं और उनका जो है मोटाई जो है एक समान है, तो एक तार जो है, एक तार का जो है क्या है, एक तार जो है ज़्यादा लंबा है और एक तार जो है क्या है, कम लंबा है, लंबाई कम है। तो प्रतिरोध किसका जो है, किसमें ज़्यादा विद्युत धारा प्रवाहित होगी तेज़ी से, तो ये जो छोटा तार जो है ना, इसमें विद्युत धारा जो है तेज़ी से प्रवाहित होगी, और जो लंबा जो तार है इसमें विद्युत धारा जो है इसकी तुलना में जो है कम कम प्रवाहित होगी, कम मतलब जो है उनका जो, उनमें जो प्रवाहित होने वाले जो धारा जो है वो कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि जो छोटा तार जो है ना, उसका प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है, और जो तार की लंबाई जो है इसका प्रतिरोध क्या होता है, ज़्यादा होता है, क्योंकि लंबी दूरी तक जो है, जो है तार जो मतलब जो करेंट जो है, है ना, विद्युत धारा है, उनको जो है पहुंचाना रहता है, तो इसका प्रतिरोध क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। और प्रतिरोध बढ़ेगा तो क्या होगा, जो धारा का मान जो आई जो है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। समझ में आ रहा है ना। और उसकी तुलना में इसका प्रतिरोध कम होता है तो धारा का मान आई जो है क्या हो जाता है, यहाँ पर बढ़ जाता है। समझ में आया। तो इस प्रकार से यदि हम देखें कि किसी भी विद्युत परिपथ में क्या होता है, जो उपयोग में लाने वाले जो तार जो रहते हैं ना, उसकी जो है लंबाई और मोटाई पर जो है विशेष ध्यान दिया जाता है इसी कारण से। तो देखिए, किसी चालक में विद्युत प्रतिरोध निम्न अवयवों पर निर्भर करता है। मतलब जो किसी चालक में यदि हम किसी चालक की बात करें तो जो विद्युत जो प्रतिरोध जो रहता है ना, विद्युत प्रतिरोध मतलब जो जो चालक जो जो तार रहता है, ठीक है ना, चालक तार, तो उसमें जो है विद्युत मतलब विद्युत धारा जो आई जो रहती है विद्युत धारा, तो तो उसके प्रवाह को मतलब विद्युत चालक की जो मान के चलिए मात्रा को है ना, आवेश की जो मात्रा रहती है, उसी को तो हम बोलते हैं आवेश प्रवाह की दर को ही हम क्या बोलते हैं, विद्युत धारा। तो विद्युत धारा का मान जो है यहाँ पर जो है किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है, इसको हम क्या करेंगे, देखेंगे, है ना। मतलब कुल मिलाकर के विद्युत प्रतिरोध जो है किन किन अवयवों पर निर्भर करता है, इसको हम देखेंगे, है ना। विद्युत प्रतिरोध किसमें, किसी चालक में, है ना। तो देखिए सबसे पहले जो है चालक की लंबाई के समानुपाती होती है। क्या होती है? चालक की लंबाई के समानुपाती है। कौन? आर. मतलब ये जो है प्रतिरोध है जो धारा प्रवाह का क्या करता है, विरोध करता है किसी चालक में। समझ में आ रहा है ना? आर क्या है यहाँ पर? प्रतिरोध है जो क्या करता है, धारा प्रवाह का क्या करता है, किसी चालक में विरोध करता है। तो इसका मान जो है किस पर निर्भर करता है, प्रतिरोध का मान? तो सबसे पहले जो है ये जो है चालक की लंबाई पर क्या करता है, चालक की लंबाई के समानुपाती होता है। मान लीजिए किसी कोई चालक जो है जितना ज़्यादा लंबा होगा, मान लीजिए तार की लंबाई जितना ज़्यादा जो है क्या होगी, बढ़ेगी, मतलब कोई भी तार है उसका उसकी लंबाई जो है यदि ज़्यादा है, जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी मतलब चालक तार की लंबाई जितनी ज़्यादा बढ़ती जाए, बड़ी होगी, है ना, या फिर लंबाई बहुत ज़्यादा होगी, तो उसका प्रतिरोध भी क्या होगा, प्रतिरोध जो है बहुत ज़्यादा होगा, उच्च होगा। मतलब प्रतिरोध क्या हो जाता है, लंबाई पर निर्भर करता है। यदि चालक तार की लंबाई जो है बढ़ेगी तो इस तो ये इसका भी क्या होगा, प्रतिरोध भी क्या होगा, अब बढ़ेगा। और प्रतिरोध बढ़ेगा तो धारा का मान जो है ना आई, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे क्या होते हैं, जस्ट विपरीत होते हैं। यदि प्रतिरोध बढ़ रहा है तो प्रतिरोध क्या करता है, धारा का विरोध करता है ना प्रतिरोध जो है। तो यदि प्रतिरोध ज़्यादा बढ़ेगा तो धारा का मान ऑटोमेटिक क्या होगा, कम होगा। समझ में आ रहा है ना? तो पहला जो है किसी चालक में विद्युत प्रतिरोध जो है पहला किस पर निर्भर करता है, तो चालक तार की लंबाई पर निर्भर करता है, याद रखना, ठीक है। दूसरा जो है चालक तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल ए के व्युत्क्रमानुपाती होती है, है ना। मतलब कहने का मतलब क्या है, अनुप्रस्थ काट कहने का मतलब क्या है, अनुप्रस्थ काट कहने का मतलब है, मान लीजिए तार है, क्या है ये तार है, तो तार है तो तार की जो गोलाई जो होती है ना, तार की, किसी भी तार की गोलाई जो होती है, यही क्या है, अनुप्रस्थ काट है। क्या है, अनुप्रस्थ काट। समझ में आ रहा है ना, क्या है ये, अनुप्रस्थ काट, ठीक है ना, इसको बोलते हैं अनुप्रस्थ काट। तो ये जो है चालक तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल ए के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब ये है इसको, ये जो व्युत्क्रमानुपाती जो होती है ना, चालक तार का जो ये अनुप्रस्थ काट जो है, ये अनुप्रस्थ काट है, ठीक है ना। तो ये जो अनुप्रस्थ काट जो है इसके क्या होती है, इसको हम ए से दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं, ए से दर्शाते हैं। अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, मतलब यहाँ से यहाँ तक का जो क्षेत्रफल जो होता है ना, इनको हम ए से दर्शाते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, अनुप्रस्थ काट बोलते हैं, ठीक है। और जो प्रतिरोध जो होता है ना, आर जो प्रतिरोध होता है, इसके व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, मतलब वन पर, है ना, प्रपोजनल वन अपान ए, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि जो है ये जो अनुप्रस्थ काट है इसका क्षेत्रफल क्या होगा, अगर बढ़ेगा तो बढ़ेगा तो प्रतिरोध का मान क्या होगा, कम होगा। मतलब ये बढ़ रहा है, है ना, ये जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यदि बढ़ेगा तो प्रतिरोध का मान क्या होगा, कम होगा। क्या होगा, कम हो जाएगा, तो विद्युत धारा जो है तेजी से प्रवाहित होगी, ठीक है। और यदि अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम होगा, है ना, मतलब मान लीजिए पतला तार है ऐसा, तो जो अनुप्रस्थ मतलब पतली तार का ही तो क्या होगा, इस प्रकार से होगा, समझ में आ रहा है ना। तो पतला तार का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या होगा, कम होगा, तो प्रतिरोध का मान क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और प्रतिरोध का मान बढ़ेगा, धारा का मान जो है क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा।
समझ में आ रहा है ना? इसका मतलब क्या हुआ कि तार जितना ज़्यादा तार का जो मोटाई जो है वो बढ़ेगा, उतना ही उसमें से क्या होगी, उसका प्रतिरोध कम होगा और विद्युत धारा क्या होगी, ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रवाहित होगी। समझ में आया ये? तो प्रतिरोध का मान किस पर निर्भर करता है? अनुप्रस्थ, किसी चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल ए पर निर्भर होता है ना, उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है। समझ में आया? <clears throat> ओके, समझ में आया। उसके बाद जो तीसरा देखिए, चालक, चालक के पदार्थ की प्रकृति पर, मतलब अलग-अलग जो चालक पदार्थ जो होते हैं ना, उनकी प्रकृति पर निर्भर करता है। जैसे कि <clears throat> आप देखते हैं हमेशा जो तार किससे बना होता है, विद्युत तार जो रहता है वो एक तो जो है तांबा का बना रहता है। किसका बना रहता है? तांबा का बना रहता है, या फिर किसका बना होता है? एल्यूमिनियम, ए एल से दर्शाते हैं एल्यूमिनियम को, है ना, उसका जो है क्या है, ये साइन है। तो एल्यूमिनियम या फिर तांबा का बना रहेगा या फिर एल्यूमिनियम का बना रहेगा, ऐसा आप लोग देखते हैं ना, समझ में आ रहा है ना। तो, तो और जबकि जो सबसे अच्छा जो चालक जो है, है ना, चांद मतलब जो है विद्युत का जो है सबसे अच्छा चालक जो होता है, जिसमें से विद्युत जो है बहुत ही अच्छे से जो है प्रवाहित हो सकता है, वो क्या है? चांदी। लेकिन चांदी जो है महंगा होता है, इसी कारण से जो है चांदी का प्रयोग जो है हम विद्युत तारों में नहीं कर सकते, है ना। इसका उपयोग आभूषण बनाने में होता है, तो हमारे पास तो उतना संसाधन नहीं है। चांदी जो है महंगा भी पड़ता है, लोग खरीद नहीं पाएंगे, तार के लिए कहाँ से यूज करेंगे, है ना। तो इसलिए जो है तांबा या फिर किसका उपयोग किया जाता है, एल्यूमिनियम का उपयोग किया जाता है। तो ये ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इनकी प्रकृति जो रहती है उसमें इनकी प्रकृति पर जो है क्या करता है, प्रतिरोध निर्भर करता है, है ना। मतलब इनकी प्रकृति होती है कि इनमें इनका प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है, और प्रतिरोध कम होने के कारण से क्या किया जाता है, इनका उपयोग जो है विद्युत तारों में किया जाता है। समझ में आ रहा है ना, ताकि इसमें से जो है विद्युत जो है विद्युत धारा अच्छे से क्या हो सके, प्रवाहित हो सके। समझ में आया? ये समझ गए होंगे आप लोग, है ना। तो ये हो गया। उसके बाद जो है तीसरा जो है, है ना, मतलब जो है ये हो गया प्रकृति, मतलब अलग-अलग पदार्थों की क्या होती है, अलग-अलग प्रकृति होती है, तो उस पर क्या करता है, प्रतिरोध निर्भर करता है। जिस चालक, जिस पदार्थ की प्रकृति क्या, मतलब जिस किसी पदार्थ की क्या होती है, जिस, जिस भी पदार्थ के जो पदार्थ जो होती है, है ना, अलग-अलग जो पदार्थ होते हैं, तत्व होते हैं या पदार्थ होते हैं, तो जिनका प्रतिरोध क्या होता है, किसी का प्रतिरोध ज़्यादा होता है, किसी का प्रतिरोध कम होता है। तो जिसका प्रतिरोध ज़्यादा होता है तो वो जो है किसी काम का नहीं रहता है ना, चालक नहीं होता, और जिसका प्रतिरोध कम होता है वो क्या होता है, विद्युत का चालक होता है। समझ में आया? ओके। तो प्रतिरोध जो है किस पर निर्भर करता है, पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। और चौथा क्या है, चालक के ताप पर। किस पर निर्भर करता है, चालक के ताप पर। यदि किसी पदार्थ का जो है क्या होता है, यदि ताप अधिक है उस पदार्थ, किसी भी पदार्थ का, तो मतलब यहाँ पर देखिए ये ताप की बात करते हैं और किसकी बात करते हैं, प्रतिरोध की बात करते हैं, प्रतिरोध है ना। प्रतिरोध को मैं यहाँ पर जो है आर से दर्शा देता हूँ, है ना, ताप और क्या होता है ये प्रतिरोध को आर से। तो यदि किसी पदार्थ का ताप यदि बढ़ता है, है ना, यदि किसी पदार्थ का ताप जो है अधिक होता है तो प्रतिरोध का मान भी क्या होता है, बढ़ता है। मतलब जो है अगर किसी तार का क्या बढ़ रहा है, किसी तार का यदि जो है उसका ताप बढ़ रहा है, ठीक है ना, किसी पदार्थ का कोई तार है, उसका क्या हो रहा है, उसका ताप बढ़ रहा है, तो ताप बढ़ता है तो प्रतिरोध का मान भी क्या होता है, बढ़ता है, और उसमें से धारा प्रवाहित नहीं होती। समझ में आ रहा है ना? इसका उदाहरण आप किस प्रकार से समझ सकते हैं, तो इसके लिए आप समझ सकते हैं, मान लीजिए कोई तार जल जाता है, तो तार क्यों जलता है? इसलिए जलता है क्योंकि वहाँ पर प्रतिरोध क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। और प्रतिरोध कब बढ़ता है? जब ताप बढ़ता है। और जब प्रतिरोध बढ़ेगा तो ताप भी, मतलब जो है ताप बढ़ेगा, प्रतिरोध बढ़ता है तभी क्या होता है, ताप बढ़ता है, और वहाँ पर धारा जो है क्या हो जाती है, अवरुद्ध हो जाती है, जल जाती है, टूट जाती है तार। उसमें से यदि धारा प्रवाहित होती रहती तो क्यों जलता है ना। तो इसका मतलब ये हुआ, ताप बढ़ता है तो प्रतिरोध भी बढ़ जाता है और विद्युत धारा का मान अवरुद्ध हो जाता है इसी कारण से। समझ में आ रहा है ना? तो प्रतिरोध का मान किस पर निर्भर करता है, चालक के ताप पर निर्भर करता है। यदि ताप बढ़ता है तो प्रतिरोध भी बढ़ता है किसी भी चालक का। यदि ताप कम रहता है, ठंडा रहता है, तो प्रतिरोध भी ऑटोमेटिक क्या रहता है, कम रहता है। और इसी कारण से जो है, जो ठंडा जो तार रहता है उसमें से जो है विद्युत धारा का तेजी से प्रवाह होता है। समझ में आया? तो ये आप समझ गए होंगे, ठीक है। उसके बाद जो है हम यहाँ पर जो है उदाहरण के माध्यम से जो है क्या करेंगे, यहाँ पर समझेंगे कि चालक की लंबाई पर जो है किस प्रकार से जो है निर्भर करता है। और इसके अलावा जो है चालक के अभी जो मतलब जितना भी मैं बताया हूँ कि प्रतिरोध जो है चालक की लंबाई के समानुपाती होता है, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल की व्युत्क्रमानुपाती होती है, और चालक के पदार्थ की प्रकृति है ना, और चालक के ताप पर जो है निर्भर करती है, ये बताया हूँ। तो इसको जब नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम डिटेल से पढ़ेंगे। अभी आपको जो है किसी भी हाल में जो है चूकना नहीं है, है ना। वीडियो को जो है देखना है, एक बार में समझ में नहीं आता तो दो बार देखिए, तीन बार देखिए, और बुक को भी पढ़िए, ठीक है। तो जब नेक्स्ट क्लास होगी तब हम आगे पढ़ेंगे, ओके। तो आज के लिए बस इतना ही।